Student, welcome to NET CRACKERS. मैं Anurag Sharma इस चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट, एग्जाम हो चुका है और ऐसे में अब लोग वेट कर रहे हैं अपने रिजल्ट का, बट यहाँ ऐसे बहुत से स्टूडेंट हैं जो कि प्रिपरेशन कर रहे हैं जून 2024 के एग्ज़ाम के लिए, और साथ ही ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जो कि शायद अपने एमए के फाइनल में हैं या सेकेंड ईयर में हैं and they just wanted to test their knowledge, so उन्होंने भी एग्ज़ाम दिया होगा। अगर ऐसे बच्चे क्वालिफाई करते हैं तो <coughs> वेल एंड गुड है, अदरवाइज टारगेट रहेगा जून 2024 ही। तो ऐसे में आपकी प्रिपरेशन को और स्ट्रेंथ देने के लिए NET CRACKERS आज आपके साथ इस चैनल पे मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ क्या तरीका रहेगा पढ़ाई करने का, क्या वो तरीके होंगे जिससे आप अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हैं, ऑफकोर्स क्या पढ़ें और कैसे पढ़ें। अब क्या पढ़ें और कैसे पढ़ें का मतलब ये नहीं है कि मैं आपको कोई नया सिलेबस बताने जा रहा हूँ। ऑफकोर्स यूजीसी चेंजेस की बात कर रही है, बट ये चेंजेस बहुत जल्दी होंगे ऐसा कहना बहुत पॉसिबल नहीं है। पिछले ट्रैक रिकॉर्ड्स को अगर हम देखें तो जब ये 2017 में बात हुई थी कि सिलेबस चेंज होगा तो 2019 में सिलेबस चेंज हुआ। अभी दो हज़ार बीस, आ, तेईस में बात हुई है कि चेंज होगा, कमेटी बनाई जाएगी, कमेटी रिव्यू करेगी और हो सकता है शायद बहुत जल्दी हो जाए because NTA काफ़ी तेज़ी से ये स्टेप ले रहा है। अगर जून के एग्ज़ाम से पहले होता है तो वेरी पॉसिबली ये जैन या फेब तक हो जाना चाहिए ताकि बच्चों को इनफ टाइम मिले प्रिपरेशन करने का। बट जो मुझे लगता है वो ये है कि शायद ये चीज़ जून से पहले नहीं होने वाली। अगर सिलेबस चेंज भी होगा तो वो शायद होगा जून 2024 के एग्ज़ाम के बाद। तो बहुत कयास इस बात के हैं कि जून 2024 का जो हमारा एग्ज़ाम है वो हमारे करंट सिलेबस के ऊपर ही बेस्ड होने जा रहा है। तो ऐसे में अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं यूजीसी नेट के लिए, जून 2024 का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आप NET CRACKERS के साथ जुड़ सकते हैं। हम दिल्ली के अंदर लेके आए हैं हमारे ऑफलाइन बैचेस जिसमें आप वन टू वन इंटरेक्शन करेंगे टीचर्स के साथ, अपने सभी डाउट्स को सामने बैठ के पूछ सकते हैं और ये प्योर ऑफलाइन क्लासेस होंगी, कोई हाइब्रिड कोई ऑनलाइन स्ट्रक्चर नहीं है, प्योर ऑफलाइन क्लासेस होंगी जहां वन टू वन इंटरेक्शन हम लोग स्टूडेंट्स के साथ करते हैं। आप इन बैचेस से जुड़ सकते हैं, आप दिए गए नंबर पे हमें कॉल या मैसेजेस कर सकते हैं। इसके अलावा आप इंडिया में कहीं भी रहते हो आप हमारे ऑनलाइन बैचेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ साथ हमारा पोस्टल मटेरियल जो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में through out the India available है। आप कहीं भी रहते हो, आप चाहे रहते हो सिलीगुड़ी या पोरबंदर, कन्याकुमारी या कश्मीर या सेंट्रल इंडिया, आप अपने घर पे ही इस मटेरियल को ऑर्डर कर सकते हैं। तो सुन, अब शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि बेसिकली हमें किन चीज़ों के ऊपर फोकस करना है अगर हम एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। देखिए, यूजीसी नेट एक बहुत लंबे समय से एक ऐसा एग्ज़ाम रहा है जिसके डिस्कशन काफ़ी होने लगी हैं। स्पेशली एक बड़ा जो रोल रहा वो यूजीसी से एनटीए तक जाने का रहा। एनटीए नाम की बॉडी जब हमारे सामने आई तो उस एग्ज़ाम के साथ जो एक रेगुलर पैटर्न था, साइकिल जो थी वो डिस्टर्ब हुई और एक बड़ा रीज़न वो रहा कि बहुत हाइप क्रिएट हो गया इस एग्ज़ाम को लेके, मीडिया के अंदर आने लगा, न्यूज़पेपर्स में लगातार आने लगा। बट है क्या बेसिकली यूजीसी नेट का एग्ज़ाम? जो बच्चे पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं उनको थोड़ा सा अवेयर करा देता हूँ। 2014 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने गाइडलाइन निकाली जिसके अकॉर्डिंग अगर आप किसी भी university, either it is central, state और deemed to be university, even private university में भी एज अ फैकल्टी पढ़ाना चाहते हैं तो आपको यूजीसी नेट एग्जाम क्वालिफाई करना होगा, विच इज़ अ मैंडेटरी। साथ ही अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं तो वहाँ पर भी इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के फ़ायदे आपको मिलते हैं। ऑफकोर्स आपको प्रेफरेंस मिलता है और इसी में अगर आप जेआरएफ की एलिजिबिलिटी लेके आते हैं तो ना सिर्फ आपको प्रेफरेंस मिलेगा पीएचडी एनरोलमेंट के लिए, साथ ही एक मंथली फिक्स स्टाइफन जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कराती है वो आपको मिलेगा, which is help you economically. तो यही बेसिकली यूजीसी नेट का एग्ज़ाम है। स्ट्रक्चर की अगर बात की जाए तो दो पेपर होते हैं। पहला होता है paper one, 50 questions 100 marks, general paper होता है, 10 यूनिट आती हैं। Paper two which is a subject paper, जहां पर 100 क्वेश्चंस 200 मार्क्स। आपका रिजल्ट एग्रीगेट जो होता है उसके बेसिस पे आता है, दोनों पेपर का टोटल समअप। पहले कभी एक टाइम था ये पेपर सब्जेक्टिव हुआ करता था, देन ये फुल्ली ऑब्जेक्टिव फॉर्म में आ गया, एमसीक्यूज की <coughs> फॉर्म में आ गया। अगर अपनी की बात की जाए तो उसको मर्ज कर दिया गया है, पेपर वन और टू दोनों साथ ही होते हैं, जबकि पहले ये अलग-अलग हुआ करते थे, बीच में गैप हुआ करता था। अब यहाँ पर इन सब चीज़ों के अलावा एक और बड़ा चैलेंज आया, वो ये था कि 2019 9 जनवरी को यूजीसी ने अपना सिलेबस चेंज कर दिया। पहले का जो सिलेबस चलता आ रहा था उससे एक बिल्कुल नया सिलेबस यूजीसी लेके आई और बहुत सारे नए नए एरियाज को इंट्रोड्यूस किया गया। और इसी के साथ साथ जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाने का तरीका था बेसिकली, जिसको कई बार आ, कहा जाता है कि एक जनरल वे जो था क्वेश्चन पूछने का, वो पूरी तरीके से बदलता हुआ हमें देखने लगा। हाल फिलहाल में अगर हम पिछले तीन सालों की बात करें तो जब भी एग्ज़ाम हुआ है हमने देखा है कि क्वेश्चन पूछने के तरीके में काफ़ी चेंजेस आए हैं। बेसिक क्वेश्चंस या वन वे क्वेश्चन जिसको कहा जाता है कि चार ऑप्शन दिए जाएं और सीधा आप आंसर कर दो, ये धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है। और इसका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि जैसे जैसे यूजीसी नेट का एग्ज़ाम ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट अटेम्प्ट कर रहे हैं, उस एग्ज़ाम को यूजीसी ज़्यादा टफ बनाना चाहता है ताकि एक्चुअल में वो बच्चे इसको क्वालिफाई करें जो डिज़र्व करते हैं। अब यहाँ पर ये भी समझना ज़रूरी है कि सिलेबस के एस्पेक्ट्स को अगर हम समझें तो करंट सिलेबस मल्टीपल एस्पेक्ट्स को कवर अप करता है, वेरियस एरियाज को जो है ये फॉलो करता है, जिसका रिजल्ट ये होता है कि ग्रेजुएशन और मास्टर्स की जो आपकी कंबाइंड स्टडीज़ हैं वो आपको हेल्प करती हैं इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने में। अगर क्वेश्चंस की मैं बात करूं, स्पेशली अगर मैं बात करूं आपके सब्जेक्ट की, जो 100 क्वेश्चंस हमें पूछे जाते हैं बेसिकली इनको हम तीन पार्ट्स में बांटकर समझ सकते हैं। यहाँ पर बेसिक आता है, इसके अलावा थोड़ा आप कह सकते हैं कि टफ पार्ट और फिर थोड़ा सा मॉडरेट पार्ट। अब बेसिक की बात की जाए तो आप कह सकते हैं कि लगभग 10 से 15 क्वेश्चंस जो आते हैं आपके बेसिक्स के अंदर, ये लाई करते हैं कि 10 से 15 क्वेश्चन आपसे बेसिक पूछे जाएं। लगभग 10 से 15 ही क्वेश्चन बहुत टफ लेवल के आते हैं, ठीक है। इतना टफ लेवल होता है कि कोई भी इस एग्जाम को देने जाए, as a faculty as a teacher अगर मैं भी इस एग्जाम को देने बैठूं तो दो मिनट का समय लेना पड़ेगा सोचने के लिए। अब ऐसा होता क्यों और ऐसे क्वेश्चन आते कहाँ से हैं? अब एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप सोचें तो फॉर एग्जांपल Political Science की आज हम बात कर रहे हैं। Political Science में कहा गया कि आपको पढ़ना है गवर्नेंस को। अब गवर्नेंस में आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल आपसे कहा गया कि आपको किसी थिंकर की अगर मैं बात करूं, आपसे अंबेडकर जी के बारे में क्वेश्चन पूछा जाना है, तो अब अंबेडकर जी से रिलेटेड कुछ भी पूछा जा सकता है। कोई ऐसी किताब जो अंबेडकर जी के ऊपर लिखी गई हो किसी और इंसान के द्वारा, उससे भी क्वेश्चन आ सकता है। अब बेसिकली यहाँ पे डेफिनेशन ये है कि भाई आपने ग्रेजुएशन में चीज़ें पढ़ी, मास्टर्स में पढ़ी, मल्टीपल बुक्स को आप पढ़ के आए हैं, रीडिंग को पढ़ के आए हैं, तो जो हम पूछ रहे हैं वो वैलिड क्वेश्चन है, वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी किताब में लिखा ही हुआ है, कोई आउट ऑफ द बॉक्स हम उसको लेके नहीं आए हैं, कोई पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं है जो हमने आपसे पूछी है। तो ऐसी सिचुएशन में ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आते हैं, which can be come under the 10 to 15 numbers and they are very tough question. वहीं अगर मैं बेसिक क्वेश्चंस की बात करूं 10 से 15, तो कई बार बहुत बेसिक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। चार किताबों का नाम देके बोलेंगे कि इनमें से कौन सी किताब गांधी जी ने नहीं लिखी। ऑफ कोर्स अगर किसी बच्चे ने थोड़ा सा भी अच्छे से पढ़ा है तो गांधी जी की कौन कौन सी राइटिंग्स थी, कौन कौन से वीकलीज थे, ये सब बच्चा पढ़ के आता है तो इजीली आंसर कर सकते हो। They are basic question. अब आते हैं, सॉरी यहाँ पे मुझे लिखना चाहिए आ, जो मैंने कहा था कि टफ क्वेश्चन। मॉडरेट की अगर मैं बात करूं तो ये 60 टू 65 हो सकते हैं और डिपेंडेंट, इससे ज़्यादा भी इससे कम भी। अब ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो एक्चुअली आपको पढ़ने में तो टफ लगेंगे बट इनका आंसर इजी होता है। अब स्पेशली अगर आ, हम एजर्शन रीजनिंग के क्वेश्चंस की बात करें, आपको एक डेफिनेशन दी गई, फिर एक और डेफिनेशन दी गई और पूछा गया कि ऊपर जो डेफिनेशन दी गई है उसका रीजन सही बताया गया है या नहीं। इस तरह के क्वेश्चन पिछले कुछ समय से काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं लगातार एग्जामिनर ज़्यादा फॉलो कर रहे हैं इस तरह के पैटर्न को। अब इस पैटर्न में वो बच्चा कंफ्यूज हो जाता है जिसने रट्टाफिकेशन की, अब ये बहुत ज़रूरी है समझना कि रट्टाफिकेशन जितनी ज़्यादा आप करेंगे, जितना ज़्यादा आप रट्टा मार के जाएंगे चीज़ों का, उतना ज़्यादा आप कंफ्यूज हो जाएंगे इस तरह के क्वेश्चंस में। तो ओवरऑल अगर समझा जाए तो हमारे पेपर के ये तीन पार्ट हैं और अब यहाँ पर आज डिस्कस करने जा रहे हैं कि इन पार्ट्स को हम लोग कैसे समझ सकते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट होता है, सबसे पहली जो चीज़ होती है वो ये होती है कि आप अपने सिलेबस को समझिए। आप अपने सिलेबस को अच्छे से समझिए। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो कि एग्जाम देते हैं, स्पेशली कॉम्पिटेटिव एग्जाम, ये सिर्फ यूजीसी नेट की बा-, <coughs> बात नहीं है, <coughs> माफी चाहूंगा, कोई भी आप बड़ा कॉम्पिटेटिव एग्जाम ले लीजिए, आप देखेंगे कि ज़्यादातर जब एग्जाम के लिए बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं तो वो गाइड बुक्स का सहारा ले रहे हैं और वो सिलेबस को एक्चुअली उस डेप्थ से नहीं समझते। तो सबसे पहला काम आपका है कि आप सिलेबस को समझें। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यूजीसी नेट की वेबसाइट पे जाएं तो सिलेबस के पेज पे जब आप जाएंगे तो कोर्स कोड जीरो टू, ये Political Science का कोर्स कोड है। आप सिलेबस को खोलें और ये देखें कि भाई किस एरिया में किन चीज़ों को कहाँ तक हमें कवर अप करना है। इसके बाद सेकंड चीज़ आती है, आपको रिसोर्सेज को समझना है, या मैं बोलूँ सोर्सेज को समझना है। सोर्सेज क्या है बेसिकली, अगर Political Science का स्टूडेंट आज यूजीसी नेट का एग्जाम देने जा रहा है तो उसके पास जो सबसे इनिशियल सोर्सेज होते हैं वो दो होते हैं। पहला बीए, दूसरा एमए। दैट मीन्स अपनी ग्रेजुएशन और अपनी मास्टर्स में पढ़ी हुई किताबें या वो नोट्स जो उस बच्चे ने बनाए हैं, आप सबसे पहले उनको कंसीडर कीजिए। What is my best advice to everyone कि अगर आप एक्चुअली में यूजीसी नेट जैसा एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप अपनी ग्रेजुएशन और मास्टर्स की बुक्स को सबसे पहले रीडिंग में लीजिए। Take a ten to fifteen days time और more than that, depending on your reading abilities. आप कितने अच्छे से पढ़ सकते हैं, कितनी जल्दी पढ़ सकते हैं। आई एम नॉट सेइंग कि बहुत डीप में आपके जाके पढ़ना है, बस थोरो रीडिंग करते हुए आप चलिए। बीस से पच्चीस दिन का टाइम मैक्सिमम आप लीजिए और इन सब चीज़ों को कवर अप कीजिए। अब देखिए दिसंबर चल रहा है, जून में एग्जाम है, तो you have more than five month. अगर एक महीना आप अपनी इन चीज़ों की रिवीजन में देते हैं तो आप कुछ वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। अब इन दो चीज़ों के बाद आपको इन सोर्सेज में थर्ड चीज़ को समझना है, और वो थर्ड चीज़ एक्चुअली इस लाइन में आपका सिलेबस ही था जो दोबारा से रिपीट होगा। अब आपने ग्रेजुएशन का जब और मास्टर्स का अपना कंटेंट देखा तो आपको समझ में आया कि भाई आपने अपने सिलेबस के हिसाब से क्या-क्या चीज़ें पढ़ी हैं और क्या-क्या चीज़ें नहीं पढ़ी हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ऐसा कोई स्टूडेंट है जो आ, <clears throat> बिहार की किसी यूनिवर्सिटी से पढ़ के आया है, या उसने आ, मध्य प्रदेश में किसी यूनिवर्सिटी से, या बिहार में किसी यूनिवर्सिटी, उत्तर प्रदेश में किसी यूनिवर्सिटी से पढ़ाई करी है और उसके सिलेबस में फ्रांट्ज़ फैनॉन नहीं थे या मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट नहीं थी या कन्फ्यूशियस नाम के हमारे वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर नहीं थे उसके सिलेबस में, तो ऑफ कोर्स उस बच्चे के लिए वो एकदम नई चीज़ है। तो जब आप अपनी ग्रेजुएशन और मास्टर्स के सिलेबस को एक बार रिवाइज करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ऐसे कौन से एरिया हैं जो कि आपके लिए बिल्कुल फ्रेश होने वाले हैं स्टडी पर्सपेक्टिव से।
अब इसके बाद ये तीसरा काम जब आप कर लेंगे, जब इनको आप कनेक्ट कर लेंगे, तो अब आप ये देखिए कि आप किन किन सोर्सेज का इस्तेमाल अब कर सकते हैं उस सिलेबस के अकॉर्डिंगली चीज़ों को सिंप्लीफाई करने में या पढ़ने में। तो थर्ड जो आपका यहाँ पर काम होगा, तो this is the first work, this is the second work, this is the third work. अब सेकंड वर्क के हमारे अंदर क्या था, बी ए एम ए का सिलेबस, बी ए एम ए को रिवाइज करना एंड ये अपना सिलेबस पढ़ना। थर्ड चीज जो होती है हमारी वो होती है of course find your teacher. अपने टीचर को ढूंढिए, ठीक है। या मैं कह सकता हूँ कि अगर बोलूँ फॉर एग्जांपल, आप इसको इस तरह समझ सकते हैं कि टीचर, अगर मैं बेसिकली बोलूँ कि अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है बेसिकली जिसके पास नॉलेज तो है बट गाइडेंस नहीं है, actually you don't have a right path to go. और शिक्षक की ज़रूरत तो सबको पड़ती है, चाणक्य को भी पड़ी थी, अरिस्टोटल के भी शिक्षक थे, प्लेटो के भी शिक्षक थे, तो शिक्षक की ज़रूरत आपको भी पड़ेगी। आप एक टीचर ढूंढिए, वो टीचर कोई भी हो सकता है, वो ऑनलाइन में कोई पढ़ाने वाला टीचर हो सकता है, कोई ऑफलाइन में पढ़ाने वाला टीचर हो सकता है, या आपके ही कोई ऐसे गुरु जो ग्रेजुएशन या मास्टर्स में आपको पढ़ा के आए हो। Find your teacher. अब ये यूट्यूब भी हो सकता है जैसा मैंने कहा, और कोई ऑफलाइन टीचर भी हो सकता है। अब आप जब क्लासेस में जाएं, पढ़ना स्टार्ट करें बेसिकली, तो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपका क्या आएगा, that is notes making. Notes making आपको स्टार्ट करनी है। अब नोट्स मेकिंग में भी what I really suggest to everyone, notes making का एक बहुत सिंपल सा तरीका होता है जो यूजुअली बहुत सारे स्टूडेंट अपनाते हैं। बट वो तरीका ये होता है कि आपने कोई किताब पढ़ी, ठीक है, और उस किताब के अंदर आपने चीज़ों को हाईलाइट कर दिया। अब मान लीजिए आप यूजीसी नेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं and I can bet on this thing कि यूजीसी नेट का सिलेबस दो चार पांच किताबों से पूरा नहीं हो सकता। इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है आपके सिलेबस में कि कोई भी एक ऐसी किताब नहीं है जो यूजीसी नेट की सिर्फ एक यूनिट को भी कंप्लीटली पूरा कर सके, ठीक है। इतना ज़्यादा डाइवर्स सिलेबस है, तो आप मान के चलिए कि आपको हर एक यूनिट में मल्टीपल राइटिंग्स या मल्टीपल बुक्स का सहारा लेना पड़ेगा। तो ऐसे में अगर आप सिर्फ हाईलाइट करते हुए जाएंगे चीज़ों को, तो रिवीजन करना आपके लिए बहुत टफ होने वाला है। व्हाट आई रियली सजेस्ट कि आप फॉर एग्जांपल कोई बुक लेके आए ए, अब इस बुक को आपने जब पढ़ा and you find some important point, तो किसी एक रफ बुक में ना इन पॉइंट्स को आप लिखते जाइए, किसी एक रफ नोटबुक में इन पॉइंट्स को आप लिखते जाइए। साथ ही में आपके टीचर जो पढ़ा रहे हैं उनको आप अपनी क्लास नोटबुक में लिखिए, और फॉर एग्जांपल आपने प्लेटो को पढ़ा, प्लेटो को आपने किसी एक राइटिंग से पढ़ लिया, किसी भी मार्केट बुक, पास बुक से आपने प्लेटो को पढ़ा और जो जो आपको ठीक लगा किताब में इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखिए, आपने सब एक रफ कॉपी में उतार लिया। अब अपनी क्लास में गए, आप अपने टीचर से पढ़े, टीचर ने जो बताया आपने उनको भी उतार लिया। अब इन दोनों में जो जो कॉमन पॉइंट है वो तो सेम हो ही जाएंगे, बट जो डिफरेंस है पॉइंट में उन पॉइंट्स को भी आप लिखते जाइए और एक फाइनल, फाइनल नोट बनाइए। ये फाइनल नोट बनने का आपको बेनिफिट क्या होगा, जब आपका सिलेबस एक बार कंप्लीट हो जाएगा and you have all those final notes, तो अब आपको बार-बार उन किताबों को पढ़ने की, उस क्लास नोट्स को पढ़ने की या उस रफ बुक को पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब आप सिर्फ अपने इस नोट को ही पढ़ेंगे, चाहे आप इसको पांच बार रिवाइज कीजिए या दस बार रिवाइज कीजिए, एंड इतने कॉन्फिडेंटली इसको बनाइए ना कि आपको पता हो कि अगर मैं अपने फाइनल नोट पढ़ रहा हूँ तो मुझे उस किताब को दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो this is what is the right strategy to make notes, और ये बहुत ज़रूरी होता है। ज़्यादातर स्टूडेंट जो मल्टीपल टाइम किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्वालिफाई करते हैं, आपने बहुत सारे ऐसे बच्चे देखे होंगे जो कहते हैं भाई यूपीएससी दो बार निकाल दिया, तीन बार निकाल दिया। अगर उनके नोट्स आप देखेंगे तो बहुत कॉन्क्रीटेड आपको मिलेंगे, और वो इतने रिलाई करते हैं अपने नोट्स पे कि वो अपनी नोटबुक के अलावा कोई किताब नहीं पढ़ते दोबारा नेक्स्ट टाइम अगर वो प्रिपेयर कर रहे हैं तो। तो कुछ यही माइंडसेट रखना है। और यूजीसी नेट में आपको बेनिफिट ये होगा कि यूजीसी नेट का जो बच्चा है जो एग्जाम क्वालिफाई करेगा, कल को एज अ फैकल्टी किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाने जाएगा, जब आप पढ़ाने जाओगे तो आपके यही नोट्स आपको लेक्चर देने में भी बहुत हेल्प करेंगे। तो दिस इज समथिंग जो आप लाइफ टाइम के लिए कर रहे हैं। यूपीएससी का बच्चा तो जो नोट्स बनाएगा डेफिनेटली उसके काम नहीं आने। Once you become IAS officer तो एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, पुरानी चीजों को रिवाइज करने की जरूरत नहीं है। बट यहाँ पे तो लाइफ टाइम ये साइकिल चलने वाली है। <coughs> अब इसके बाद हमारा लास्ट स्टेप क्या होना चाहिए, जब हम इतना सारा हार्डवर्क कर चुके हैं तो ऑफकोर्स आपको दो चीजें यहाँ हेल्प करने वाली हैं, पीवाईक्यू प्लस एमसीक्यू। अब ये भी चीज समझने की है कि कई स्टूडेंट कहते हैं कि सर पीवाईक्यूज हम लोग करना स्टार्ट करें तो स्टार्टिंग से ही करना स्टार्ट कर दें। देखिए पीवाईक्यूज अगर आप स्टार्टिंग से करना स्टार्ट करेंगे तो जब तक आपने सिलेबस को समझा ही नहीं है, उसकी डेप्थ में नहीं गए आप, तो पीवाईक्यूज को करने का कोई फायदा नहीं है। फॉर एग्जाम्पल जो हमने फाइनल नोट अपने बनाए थे, अब आप एक काम कीजिए, आप पीवाईक्यू में कोई क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, मान लीजिए कोई भी एक ऐसा क्वेश्चन आया जो आपको लगा कि भाई ये क्वेश्चन या इसमें पूछी गई चीज तो मैंने कभी पढ़ी नहीं, तो of course as a point, as a knowledge आप उसको अपने फाइनल नोट में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। And MCQ will help you for a practice. PYQ के लिए मैं हमेशा कहता हूं कि PYQ वो चीजें होती हैं जो आपको ये समझने में हेल्प करती हैं कि भाई कितनी डेप्थ तक क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं हमसे। एंड UGC NET के बच्चे के लिए PYQ का मतलब है 2019 से लेके अब तक के पेपर, ठीक है। अगर कोई टॉपिक ऐसा है जो चेंज नहीं हुआ सिलेबस में, अगेन मैं बहुत कॉमन एग्जांपल दूंगा, प्लेटो एरिस्टोटल जैसे थिंकर हम स्टार्टिंग से पढ़ते आए हैं, तो इनसे रिलेटेड PYQ तो आप 2014 से लेके अब तक के पेपर्स में जितने आए हैं वो सब कंसीडर कर सकते हैं। पर कन्फ्यूशियस तो 2019 में ऐड हुए हैं, तो 2019 से लेके अब तक जितने क्वेश्चन आए हैं, मैरी वोल्फस्टोनक्राफ्ट 2019 में ऐड हुई है, वहां से लेके अब तक जितने क्वेश्चन आए हैं आप उनको कंसीडर कीजिए। तो इस तरीके से हमें चीज़ों को समझना पड़ेगा। तो I hope कि स्टेप बाय स्टेप अगर हम ऐसे चलते हैं तो हमारे लिए बहुत ईजी होगा हमारा एग्जाम क्वालिफाई करना। और अब इन सब पॉइंट में एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि कितना टाइम एक्चुअली चाहिए total with syllabus, with the revision of our graduation and masters notes, कितना टाइम चाहिए कि जिसमें हमारी पूरी की पूरी प्रिपरेशन कवर अप हो जाए। अगर मैं जनवरी की ही बात करूं, फॉर एग्जांपल मैं अपनी क्लासेस को 1 जनवरी से दिल्ली में स्टार्ट करूंगा, तो मैं मानता हूं कि जनवरी से लेके मार्च 30 तक का समय ऐसा है जब तक आपका सिलेबस पूरा हो जाना चाहिए। इसके बाद अप्रैल का जो समय है और जो मई का समय है, ये आपकी रिवीजन और एमसीक्यूज जितने ज्यादा आप कर सके उसके लिए अच्छा है। हाँ, ये टाइम जो है, ये 30 मार्च का जो टाइम है, it is not a deadline, आप इसको बढ़ा भी सकते हैं अकॉर्डिंग टू your revision और your point of you know understanding the topic. अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसका बेस बहुत वीक है, ठीक है, तो what I really suggest कि आप अगर कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो पहले बेसिक्स को पढ़ के जाइए, फिर आप आगे बढ़िए, ठीक है। ऑफ कोर्स अगर आप आज के टाइम पे मान लीजिए आप किसी एसएससी कोचिंग में जाते हैं मैथमेटिक्स सीखने के लिए, तो अगर थोड़ा सा बेसिक अगर आप पढ़ के जाएंगे तो शायद आपको चीज़ें समझना आसान होगा। यहाँ पर भी हम यही चीज़ों को समझेंगे। अब Political Science के बच्चों को मैं हमेशा बताता हूँ कि आपका सिलेबस भी बहुत कनेक्टेड सिलेबस है, and this is something I repeated many times कि Political Science का syllabus interesting, complicated and very much understanding है। अगर आप इन चीज़ों को समझेंगे कि आपके सिलेबस में एक बड़ा हिस्सा ऐसा आता है which is a very connected. For example, मैंने हमेशा कहा है western political thought which are directly connected to the theory and thoughts, unit number 2 to 1। उसके बाद जब ये दो यूनिट आप कर लेते हैं, आप वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट को समझते हैं, यूनिट नंबर 2 को समझते हैं, फिर आप यूनिट नंबर 1 को समझते हैं, पॉलिटिकल थ्योरीज को समझते हैं। अब आपकी एक चेन क्रिएट हो गई है जिसमें आप यूनिट नंबर 5 को पढ़ सकते हैं इजिली। अब यहाँ पर यूनिट नंबर 3 को जब आप समझेंगे तो यूनिट नंबर 6 आपकी यहाँ पर अपने आप कनेक्ट हो जाएगी। This is Indian foreign policy, this is Indian political thought, this is western political thought, this is political theory and this is IR.
यूनिट नंबर टू में आप जब वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स को समझेंगे तो उन आइडियाज का ओरिजिन क्या है, बेस क्या है, ये समझ में आता है। यहाँ पर उन आइडियाज को डेप्थ में आप पढ़ेंगे, उनको आगे किस तरह से फॉर्मुलेट किया गया, किस तरह से वो आइडिया समाज के अंदर आए और उन्होंने क्या वर्क किया, एज अ थ्योरी वो किस तरह से डेवलप हुए। उसके बाद यूनिट नंबर फाइव आपको ये बताएगी कि क्या इंटरनेशनल ऑर्डर इस समय चल रहे हैं। स्पेसिफिकली अगर हम समझे तो यूनिट नंबर टू में जिन चीज़ों को आपने पढ़ा है, यूनिट नंबर फाइव में आप उनकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस को समझ रहे हैं। Unit number three Indian political thought जब आप पढ़ते हैं तो आपको उस समय इंडिया की पॉलिटिकल थॉट आइडियोलॉजी क्या थी during the time of colonialism and इसके पहले का जो समय था, बेसिकली जो इंडिया का you know एक तरह से पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था from the time of Kautilya Angana Sutta, वो आपको समझ में आता है। धर्म शास्त्र के अंदर क्या लिखा गया है वो समझ में आता है। एक चेन क्रिएट होती है, इस चेन को जोड़ते हैं इंडियन फॉरेन पॉलिसी के साथ, तो आपको समझ में आता है कि करंट टाइम में हम लोग अपनी डिप्लोमेसी को किस तरह से चलाते हैं from Kautilya to current situation. अब इन कनेक्शंस के बाद आप दो यूनिट्स को जोड़िए, that is unit number seven, this is deal with the Indian constitution. हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को समझेंगे, कॉलोनियल uh, जो हमारा एक पास्ट रहा उसको समझेंगे। यूनिट नंबर एट इंडिया के पॉलिटिकल सिस्टम इंस्टीट्यूशंस की बात करती है, पॉलिटिकल पार्टीज इनकी आइडियोलॉजीज की बात करती है। यूनिट नंबर टेन बेसिकली बात करेगी जो कि आप कह सकते हैं एक तरह से इंडियन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के तौर पर आप इसको समझ सकते हैं। पॉलिसीज क्या हैं, ठीक है, लोकपाल लोकायुक्त क्या है, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, आप इसको समझते हैं। तो these are the connected unit. And at the last आप यूनिट नंबर नाइन को लीजिए, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को। जब आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को पढ़ेंगे तो ये सारी चीजों से एकदम अलग ये नजर आएगा। ज्यादा एस्पेक्ट जो है पॉलिटिकल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के वो मैनेजरियल एस्पेक्ट है, ठीक है। और टेक्निकली वुड्रो विल्सन को इस सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस करने से अगर पहले का समय देखा जाए तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन Political Science का हिस्सा ही नहीं था। वो वुड्रो विल्सन ही थे जो उसको एक तरह से Political Science के अंदर लेके आए और जो मैनेजरल एस्पेक्ट्स हुआ करते थे किसी फैक्ट्री को या कंपनी को चलाने के लिए, उसका इंट्रोड्यूस उन्होंने किया Political Science के अंदर। और आज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है। And once you done with everything, let's compare thing with the comparative politics unit number 4. This is how we are going to cover the syllabus one by one. Yes, the most time consuming topic are unit number 2, unit number 1. Why I'm saying this? Because इन दो एरियाज में आपको दिमाग बहुत ज्यादा लगाना पड़ेगा चीजों को कनेक्ट करने के लिए। कोई कहानी नहीं है जिसमें आपने सुना और आपने कहा wow. There are the concepts जिनको आपको समझना पड़ेगा और उस हिसाब से सोचना पड़ेगा। कई बार जब आप क्वेश्चन देखते हैं थ्योरी से रिलेटेड तो वो इतने कंफ्यूजिंग होते हैं कि स्टूडेंट को समझ ही नहीं आता कि वो क्वेश्चन एग्जैक्टली पूछा कहाँ से गया है या क्या जानना चाह रहा है एग्जामिनर। तो इन चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि बहुत ध्यान लगा के आप इन चीज़ों को पढ़ें।
एंड I hope कि आज जो हमने डिस्कस किया वो चीज़ें आपके दिमाग में अच्छे से बैठेंगी, आप सब चीज़ों को नोट करेंगे, NET CRACKERS के साथ जुड़े रहेंगे और आने वाले समय भी इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस को मैं टाइम टू टाइम अपलोड करता रहूँगा। जब तक के लिए खुश रहिए, पढ़ते रहिए।